ओम खान पान फूड एंड ड्रिंक विद्वानों के अनुसार कृषि के आरंभ हो जाने से नवपाषाण काल में मनुष्य ने अपने खेतों में अनाज व फल उगाकर खाना आरंभ कर दिया। पूर्व पाषाण काल में वह कच्चे मांस तथा जंगली फलों पर निर्भर रहता था, परंतु अब उसने अनाज तथा मांस को आग में पकाकर खाना आरंभ कर दिया। जारंभ में वह अनाज को भून कर खाता था। धीरे धीरे उसने अनाज को पीसकर उसकी चपातियां बनाकर खाना आरंभ कर दिया। अब मनुष्य भोजन में गेहूं, चावल, चना, मक्का, मटर, जी तथा विभिन्न प्रकार की दालें, सब्जियों तथा फलों का प्रयोग करता था। इनके अतिरिक्त वह दूध, दही तथा मक्खन का प्रयोग भी करता था। धीरे धीरे उसने शराब, मेवे तथा मिठाइयों का प्रयोग भी आरंभ कर दिया। सात। पहिए का आविष्कार डिस्कवरी ऑफ व्हील नवपाषाण काल में मनुष्य का सबसे क्रांतिकारी कदम पहिए का आविष्कार था। पहिए के आविष्कार हो जाने से वह चाक पर मिट्टी के बढ़िया प्रकार के बर्तन बनाने लगा। इन बर्तनों को वह आग में पकाकर बाद में उन पर रंगों द्वारा बढ़िया प्रकार की नक्काशी करने लगा। ऐसा माना जाता है कि पहले मनुष्य बर्तनों को पकाना नहीं जानता था। एक दिन मनुष्य के हाथों से एंशिएंट सोसाइटीज इक्कीस एक मिट्टी की कटोरी आग में गिर गई। जब कुछ देर बाद उसने देखा कि वह कटोरी आग में पककर कठोर हो गई है, तो उसने मिट्टी के बर्तनों को पकाना आरंभ कर दिया था। बर्तन बनाने के अतिरिक्त मनुष्य ने पहिए का प्रयोग बोझा ढोने के लिए किया। वह लकड़ी की बैलगाड़ी बनाता था, जिसमें लकड़ी के पहिए लगे होते थे। इन बैलगाड़ियों की सहायता से मनुष्य यातायात संबंधी सुविधा प्राप्त हुई। अब उसने बैलगाड़ियों के द्वारा बोझे को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना प्रारंभ कर दिया था।